नमस्ते दोस्तों, इस वीडियो में हम Gaussian elimination with partial pivoting देखेंगे। तो partial pivoting में आगे बढ़ने से पहले मैं यहाँ पर एक बात अज्यूम करता हूँ कि आपको Gaussian एलिमिनेशन डिटेल में पता है। अगर नहीं पता है तो प्लीज़ आप Gaussian एलिमिनेशन अच्छे से देख लीजिएगा, उसके बाद partial pivoting आप देख सकते हैं। तो pivoting जैसे कि वर्ड आ, आ रहा है, तो सबसे पहले pivoting यानी क्या वो हम जानेंगे। तो देखिए दोस्तों, partial pivoting यानी जब भी कोई इक्वेशन को हम रिड्यूस करते वक्त एक वेरिएबल का इस्तेमाल करते हैं, उस एलिमेंट को हम कहते हैं पाइवोट। और और the resulting modified algorithm is called Gaussian elimination with partial pivoting. तो हम एक एल्गोरिदम यहाँ पर प्रोड्यूस करते हैं, यूज करते हैं, जिसे हम Gaussian elimination with partial pivoting कहेंगे। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर ये जो एलिमेंट है, ये एलिमेंट है हमारा, जिससे हम ये जो दो एलिमेंट्स है इसको मॉडिफाई करते वक्त जीरो करते हैं। तो गॉस Gaussian एलिमिनेशन में हम क्या करते हैं, तो ये जो पहला एलिमेंट रहता है इसके हेल्प से इनको रिड्यूस करते हैं, इसीलिए हम इसको कहेंगे, इस एलिमेंट को कहेंगे हम पाइवोट। और एक example कंसिडर करते हैं कि अगर हमने ऑलरेडी रिड्यूस कर दिया है, तो यहाँ पर देखिए ये तो पहला वाला काम हो गया है इनको रिड्यूस करने का। अब क्या रहता है जनरली, जो सेकंड एलिमेंट है ये ये था ए वन वन, ये था ए टू टू, तो ए टू टू का हेल्प करके इस्तेमाल करके हम इसको रिड्यूस करते हैं। अब इसको इसीलिए यहाँ पर जो एलिमेंट हो गया pivot element, ये है ये 4.19। तो इस तरह से हम पाइवोट को सिलेक्ट करते हैं। अब सबसे पहले बात आती है, अगर हमारे पास Gaussian एलिमिनेशन है तो हम partial pivoting क्यों इस्तेमाल करते हैं। तो pivoting का इस्तेमाल सबसे पहले तो हम करते हैं अगर during both forward elimination and back substitution phase it is possible that the division by zero can occur. To overcome the problem of division by zero we use pivoting. तो सबसे पहला एक प्रॉब्लम आएगा, हो सकता है दोनों स्टेप्स में आए। हमारे Gaussian एलिमिनेशन में फॉरवर्ड एलिमिनेशन एक स्टेप थी और बैकवर्ड सब्स्टिट्यूशन एक स्टेप थी, तो इन दोनों स्टेप्स के वक्त एक प्रॉब्लम आ सकता है, वो रहता है डिवीजन बाय जीरो। अब देखिए अगर ए मैट्रिक्स कुछ इस तरह से है, अगर मैं इसको pivot element as ए इस्तेमाल करना चाहूँ तो ये जो है फोर डिवाइडेड बाय ज़ीरो और सेवन डिवाइडेड बाय ज़ीरो ऐसी यहाँ पर यहाँ पर फॉर्मूला इस्तेमाल होगा। इससे क्या होगा, तो ये इन्फिनिटी इन्फिनिटी हो जाएगा, देयरफॉर हम इसको सॉल्व नहीं कर पाएंगे। तो ये पहला प्रॉब्लम होता है pivoting एलिमेंट अगर जीरो है तो। यहाँ पर एक और example कंसिडर कर सकते हैं कि ये जो pivot element है, अब कौन सा है, ये ए वन वन था, ये A one two sorry A two two है। तो ए टू टू भी अगर जीरो है तो भी इनको हम रिड्यूस नहीं कर पाते, क्योंकि डिवाइड बाय जीरो अगर हम करेंगे तो यहाँ पर फिर से प्रॉब्लम आएगा। तो ये प्रॉब्लम्स होते हैं pivoting में। तो ये जो प्रॉब्लम्स है ये ओवरकम करने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं pivoting. लेकिन pivoting के दो टाइप्स है। अगर हम सिर्फ रो इंटरचेंज करते हैं, अब देखिए अगर हम हमने यहाँ पर रो इंटरचेंज कर दी तो हमारा जो प्रॉब्लम है डिवाइड बाय जीरो का ये सॉल्व हो जाता है। अगर ऐसा हम करते हैं तो इसे कहते हैं हम partial pivoting. और दूसरा जो प्रॉब्लम, दूसरा जो टाइप है, अगर हम रो और कॉलम दोनों को इंटरचेंज करते हैं तो उसको हम कहते हैं कंप्लीट pivoting. लेकिन कंप्लीट pivoting हम जनरली इस्तेमाल नहीं करते हैं क्योंकि उससे ऑर्डर ऑफ एक्स या फिर ये जो एक्स वाई जेड एलिमेंट्स है, ये वेरिएबल्स है, इनकी ऑर्डर चेंज हो जाती है, इसीलिए हम यहाँ पर कंप्लीट pivoting नहीं देखने वाले हैं, हम सिर्फ partial pivoting यहाँ पर देखने वाले हैं। तो अगर रो और कॉलम दोनों चेंज होते हैं तो वो हो गया कंप्लीट pivoting. अगर सिर्फ रो इंटरचेंज करते हैं तो हम उसे कहते हैं partial pivoting. एक और प्रॉब्लम है, अगर जीरो से डिवाइड वाला प्रॉब्लम नहीं है तो भी कभी-कभी क्या होता है, हम जनरली कंप्यूटर इस्तेमाल करते हैं सॉल्व करने के लिए, तो अगर कंप्यूटर में राउंड ऑफ हो रहा है तो राउंड ऑफ एरर वहां पर प्रोड्यूस होगी। यहाँ पर आप एक example देख सकते हैं। इस प्रॉब्लम को अगर आप Gaussian एलिमिनेशन से सॉल्व करते हैं, आप ट्राई कीजिए, इसको अगर Gaussian एलिमिनेशन से सॉल्व करते हैं तो यहाँ पर अगर आप सिर्फ टू डिजिट्स तक, टू डेसिमल डिजिट्स तक ही इसे इस्तेमाल करेंगे और सॉल्व करेंगे तो वह हो सकता है यहाँ पर आपको एक डिफिकल्टी आए, वो रहेगी राउंड ऑफ एरर की, जो एक्चुअल प्रॉब्लम रहेगा और, और जो आपका अप्रोक्सीमेट सॉल्यूशन यहाँ पर आएगा, इन दोनों में कुछ ना कुछ डिफरेंस रहेगा, ये रहेगा राउंडिंग एरर। तो ये राउंड ऑफ एरर भी रिड्यूस करने के लिए जनरली हम इस्तेमाल करते हैं partial pivoting. तो दो काम हो गया, अगर divide by zero problem solve करना है तो हम partial pivoting इस्तेमाल करेंगे, और दूसरा प्रॉब्लम यानी राउंड ऑफ एरर रिड्यूस करने के लिए भी हम partial pivoting इस्तेमाल करते हैं। तो वर्किंग रूल देख लेते हैं जल्दी से जल्द। तो देखिए सबसे पहले तो हम क्या करते हैं, find the entry of left column with the largest absolute value, this entry is called pivot. तो सबसे पहले हमारा जो भी कॉलम रहेगा उसमें का लेफ्ट कॉलम हम चूज करेंगे, यानी पहला कॉलम चूज करेंगे और उसमें की लार्जेस्ट एब्सोल्यूट वैल्यू। देखिए दोस्तों यहाँ पर एब्सोल्यूट वैल्यू है, एब्सोल्यूट वैल्यू का मतलब रहता है साइन पॉजिटिव हो या निगेटिव हो, जो भी वैल्यू ग्रेटर रहेगी वो हमें चूज करना है। तो ये हो गई हमारी पहली स्टेप। अब उसको फिर हम स्विचिंग करते हैं और रो इंटरचेंज इस्तेमाल करके उसको एज अ पाइवोट सिलेक्ट करेंगे और जो भी हमारा ऑपरेशन है वो परफॉर्म करेंगे। अब रो ऑपरेशंस परफॉर्म करने के बाद हम जनरली जो नीचे वाले एलिमेंट्स रहते हैं, pivot एलिमेंट्स के नीचे वाले एलिमेंट्स, उनको जीरो करेंगे और फिर उसको सॉल्व करेंगे। तो ये हो गया पहला वाला ऑपरेशन। अब इसी ऑपरेशंस को हम जनरली रिपोर्ट रिपीट करते हैं। तो ये जो तीन स्टेप्स हमने यहाँ पर बताई है, पहली एब्सोल्यूट वैल्यू सिलेक्ट करो, बाद में उसको रो इंटरचेंज करो और फिर रो ऑपरेशन चेंज करो। तो ये जो ऑपरेशन, ये जो तीन स्टेप्स रहती है इसको हम कहते हैं पास। तो एक पास हो गया, उसके बाद हम क्या करेंगे, पहला कॉलम और पहली रो इग्नोर कर देंगे। इसका मतलब है हम दूसरे रो के नीचे से और दूसरे कॉलम के नीचे से जो भी वैल्यू है उसमें का सेकंड कॉलम फिर चूज करते हैं और उसमें की लार्जेस्ट वैल्यू फाइंड करेंगे और वही स्टेप्स रिपीट करेंगे जो ऊपर हमने की थी। ये तब तक करते रहेंगे जब तक हमारा अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स हम बना नहीं लेते। तो Gaussian एलिमिनेशन में हम अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स बनाते थे, यहाँ पर भी हम अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स बना रहे हैं, लेकिन ये पास वाली जो स्टेप्स है ये फॉलो करके। तो Gaussian elimination with partial pivoting में हमें ये पास, ये तीन स्टेप्स फॉलो करनी पड़ती है, इसको ही हम कहते हैं पास। फिर first pass, second pass, third pass, जितने भी पासेस आएगी उतने पास हम परफॉर्म करते हैं और Gaussian elimination with partial pivoting यहाँ पर इस तरह से वर्क करता है। तो एक example देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए हमें क्या करना है, Gaussian elimination with partial pivoting से ये सिस्टम ऑफ इक्वेशन सॉल्व करनी है। तो जनरली हम क्या करते हैं, तो सबसे पहले हम ऑगमेंटेड मैट्रिक्स यहाँ पर बनाते हैं। ऑगमेंटेड मैट्रिक्स बनाने की स्टेप्स वही रहेगी, हमें ए और बी की जो एंट्रीज है वो रिस्पेक्टिव एंट्रीज यहाँ पर इस्तेमाल करनी है। तो देखिए ए की जो रिस्पेक्टिव एंट्रीज है सबसे पहले इक्वेशन से शुरू करते हैं, ये है 0.02, x1 का कोएफिशिएंट तो 0.02, then x2 का कोएफिशिएंट है 0.01, then x3 और x4 के एलिमेंट्स जो है वो है 0, तो इसके कोएफिशिएंट्स हमने यहाँ पर 0 लिख लिए। अब b का जो कोएफिशिएंट है वो है 0 पॉइंट, सॉरी b की जो वैल्यू है ये है 0.02, तो हमने इसे भी ऐसे ही लिख लिया। अब ये हो गया इक्वेशन वन। इक्वेशन टू के लिए ये आएगा x1 का कोएफिशिएंट 1, x2 का कोएफिशिएंट 2, x3 का कोएफिशिएंट फिर से 1 है और b की वैल्यू है 1। x4 का कोएफिशिएंट डेफिनेटली नहीं है तो 0 रहेगा। यहाँ पर x2 से शुरुआत हो रही है, इसका मतलब है x1 0 है, x2 की वैल्यू 1 है, x3 की 2 है, ये 1 और ये 4। आपको ध्यान में आ गया होगा कि हम ऑगमेंटेड मैट्रिक्स कैसे बना रहे हैं। और ये हो गया 100 x3 और 200 x4, तो ये हो गया 100 two hundred equals to eight hundred, इसलिए ये जो कोएफिशिएंट्स है ये बन जाएंगे ज़ीरो। तो इस तरह से हमने ऑगमेंटेड मैट्रिक्स ए बी बना लिया। अब सबसे पहले हम पहली स्टेप परफॉर्म करेंगे तो pivot element हमको ढूंढना है। तो <clears throat> pivot element ढूंढने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना पड़ता है, जो हमारा पहला कॉलम है लेफ्ट कॉलम यानी ये वाला, तो इस कॉलम में सबसे ग्रेटर वैल्यू कौन सी है ये हमें ढूंढना है। तो सबसे बड़ी वैल्यू है ये वन, इसीलिए हमें यहाँ पर कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म करेगा करना पड़ेगा, हमें रो इंटरचेंज करनी पड़ेगी सो that ये जो वन है ये ऊपर चला जाए। हो सकता था ये वन यहाँ पर है या फिर यहाँ पर फाइव है, अगर यहाँ पर फाइव रहता यानी आर फोर में रो फोर में अगर फाइव रहता तो हम रो फोर और रो वन को इंटरचेंज करते थे, लेकिन यहाँ पर रो टू को रो वन के साथ हमें यहाँ पर इंटरचेंज करना है। देयरफॉर यहाँ पर पहली स्टेप क्या रहेगी, R one is interchanged with R two. तो आर वन और are to अगर इंटरचेंज करते हैं तो हमारा जो ऑगमेंटेड मैट्रिक्स है कुछ इस तरह से दिखेगा। देखिए अब हमने ये इंटरचेंज कर दिया है। अब नेक्स्ट ऑपरेशन क्या रहेगा, यूजिंग ये ये वन इस्तेमाल करके यानी पहला एलिमेंट इस्तेमाल करके हमें ये तीन एलिमेंट जीरो करना है, उसमें से ये वाला एलिमेंट और ये वाला एलिमेंट तो जीरो है, इसीलिए हमें इसको जीरो करना पड़ेगा। अब इसको जीरो करने के लिए हमें ऑपरेशन कौन सा परफॉर्म करना पड़ेगा, तो R two equals to R two minus zero point zero two R one ये करना पड़ेगा। अब are to की वैल्यूज हम यहाँ पर मैं रफ में लिख लेता हूँ, ये है zero point zero two, zero point zero one, then ये है ज़ीरो, बाद में नीचे भी ज़ीरो और बी की जो वैल्यू है ये है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू। अब minus zero point zero two times R one करना है, तो आर वन का पहला एलिमेंट है वन, तो माइनस ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू होता है ये। अगर टू से मल्टीप्लाई करते हैं ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू को तो ये minus zero point zero four हो जाएगा। यहाँ पर वन है फिर से, तो minus zero point zero two multiplied by one ये होता है, ये ज़ीरो है तो ज़ीरो ही रहेगा और one multiplied by zero point zero two. तो ये है हमारे एलिमेंट्स। इसको इसकी वैल्यू आती है ज़ीरो, इसको अगर सॉल्व करते हैं तो ये आएगा minus zero point zero three, ये आले, ये एलिमेंट आएगा minus zero point zero two, यहाँ पर ज़ीरो आएगा और ये भी ज़ीरो आएगा। तो हमारा जो R2 है इसकी रिस्पेक्टिव वैल्यूज क्या है, zero, minus zero point zero three, zero point zero two और ज़ीरो ज़ीरो। अब देखिए यहाँ पर वही वैल्यूज हमने लिख ली है। तो ये हो गया हमारा R2। अब देखिए ये स्टेप होने के बाद हमें नेक्स्ट, इसको हम कहेंगे फर्स्ट पास, क्योंकि हमने पहले क्या किया, जो ग्रेटेस्ट वैल्यू थी उसको ऊपर लिया, यानी हमारा ये pivot element पहला हो गया, उसके बाद हमने नीचे के एलिमेंट ज़ीरो कर दिए। अब इसके बाद हमें कि हमने ये कर दिया, तो अब हमें क्या करना है, हमें फर्स्ट रो और फर्स्ट कॉलम इनको इग्नोर करना है। अब ये इग्नोर कर लेते हैं तो फिर सेकंड कॉलम में देखेंगे। अब देखिए सेकंड कॉलम में इस, इनको इग्नोर करने के बाद हमें फिर से ग्रेटेस्ट वैल्यू ढूंढनी है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर फिर से ग्रेटेस्ट वैल्यू ये वाला ज़ीरो है, ये वाला वन है। तो हमें यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, हमें आर टू और आर थ्री को इंटरचेंज करना पड़ेगा। तो हमारा यहाँ पर ऑपरेशन क्या है, R two interchanges with R three. If we, uh, we interchange R2 and R3, our equation will look like this. हमने सिर्फ R1, R2 और R3 को इंटरचेंज किया है, बाकी कुछ भी चेंज नहीं रहेगा। देखिए ये one two one four, one two one four ऊपर चला गया और ये एलिमेंट्स नीचे आ गए। अब नेक्स्ट ऑपरेशन क्या है, इस वन का इस्तेमाल करके ये दोनों एलिमेंट्स हमें जीरो करने थे, उसमें से ये एलिमेंट तो ऑलरेडी जीरो है, तो हमें ये वाला एलिमेंट जीरो करना है। इसके लिए हम क्या करेंगे, अब देखिए इनकी अपोजिट साइन है तो यहाँ पर डेफिनेटली एडिशन आएगी। तो ये होता है operation R three is replaced with R three plus zero point zero three R two. ये ऑपरेशन अगर करते हैं, आप इसको परफॉर्म करके देख सकते हैं। अब मैं सिर्फ यहाँ पर से ही वैल्यू यहाँ से स्टार्ट करूँगा, तो ये वैल्यू है minus zero point zero three, नीचे की वैल्यू है minus zero point zero two, ये ज़ीरो और उसके नीचे वाली भी ज़ीरो। इसको मल्टीप्लाई करेंगे इस ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री के साथ विथ पॉजिटिव साइन। तो पॉजिटिव साइन मैं पहले ही लिख लेता हूँ। अब ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री से इस वन को अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो ये होता है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री, टू से मल्टीप्लाई करते हैं तो ये रहेगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सिक्स, ज़ीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो ज़ीरो, सॉरी ये वन था तो ये आएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री।
और फोर से अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो ये आएगा ज़ीरो पॉइंट वन टू। अब इनके एडिशन अगर देखते हैं तो ये हो जाता है ज़ीरो, ये होगा zero point four, zero point zero four, ये आएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री और ज़ीरो पॉइंट वन टू। देखिए सेम वैल्यूज है यहाँ पर, आप क्रॉस चेक करके देख सकते हैं। अब देखिए हमने सेकंड पास भी कंप्लीट कर दिया। अब सेकंड पास अगर कंप्लीट हो गया है तो सेकंड पास के वक्त हम क्या करेंगे, हम फर्स्ट, हम पहले दो रो और पहले दो कॉलम को फिर निगलेक्ट करेंगे। तो ये जो वैल्यूज है अब हम यहाँ पर निगलेक्ट कर रहे हैं first two rows and two columns, तो हमारे पास बची ये वैल्यूज। अब देखिए इसमें से हमें फिर pivot element ढूंढना है। अब ये जो थर्ड कॉलम है इसमें से आप देखेंगे तो ये जो हंड्रेड है ये है greater as compare to zero point zero four, इसीलिए हम आर फोर और आर थ्री को इंटरचेंज करेंगे। R three interchanged with R four, या फिर उल्टा भी लिख सकते हैं। अगर ये इंटरचेंज करते हैं तो ये वाला ऊपर जाएगा हंड्रेड टू हंड्रेड एट हंड्रेड और zero point zero four, zero point zero three और ज़ीरो पॉइंट वन टू नीचे आएगा, बाकी सेम वैल्यूज वैसे ही रहेगी। अब ये हो गया हमारा पास थ्री थ्री जिसमें हमने रो इंटरचेंज कर दिया। अब क्या करना है, इस हंड्रेड का इस्तेमाल करके हमें इसको ज़ीरो करना है। इसके लिए हम क्या करेंगे, हम ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे यहाँ पर आर फोर, क्योंकि हमें इस हंड्रेड का इस्तेमाल करके ये ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर को ज़ीरो करना है। तो R four is equal to hundred multiplied by R four minus zero point zero four multiplied by R three. आप ये ऑपरेशन खुद परफॉर्म करके देखिए। अगर आप ये परफॉर्म करते हैं तो आपको जो वैल्यूज है यहाँ पर फाइव मिलेगा और यहाँ पर ट्वेंटी, यहाँ पर ज़ीरो, तो ये zero minus five minus twenty. अब, अब ये हो गया हमारा स्टेप वन जो Gaussian एलिमिनेशन में इस्तेमाल करते हैं वो पूरा का पूरा कंप्लीट हो गया है, यानी फॉरवर्ड एलिमिनेशन। अब बैकवर्ड सब्स्टिट्यूशन हमें इस्तेमाल करना है। अब हम क्या करेंगे, जस्ट इसके वैल्यूज हम रिप्लेस करेंगे with x one, x two, x three and x four. तो इक्वेशन के फॉर्म में लिखते वक्त हम क्या करेंगे, देखिए ये वैल्यू हो जाती है minus five x four equals to minus twenty. Then second equation जो बनेगा वो रहेगा हंड्रेड एक्स थ्री, ये एक्स थ्री है, एक्स वन और एक्स टू जीरो है, तो ये क्योंकि इनका मल्टीप्लिकेशन रहता है, तो hundred x three plus two hundred x four equals to eight hundred. Then ये है x2 वाले कोएफिशिएंट्स, तो one x two plus two x three plus one x four equals to four और आखिरी वाला ये x one plus two x two plus x three, x four का एलिमेंट ज़ीरो है इक्वल्स टू वन। तो ये चार इक्वेशंस हमें मिलते हैं। अब हमें इसके बेसिस पर वैल्यूज फाइंड करनी है, तो अगर हम इसको सॉल्व करते हैं तो ये निगेटिव निगेटिव वैल्यू कट कैंसिल हो जाएगी और x4 की जो वैल्यू है हमें मिलेगी x4 equals to four. अब देखिए x4 equals to four अगर मैं यहाँ पर पुट करता हूँ तो यहाँ पर हमें मिलेगा hundred x three equals to two hundred hundred into four, तो ये एट हंड्रेड हो जाता है। एट हंड्रेड अगर हम राइट हैंड साइड पे भेजेंगे तो eight hundred minus eight hundred zero, इसका मतलब है एक्स थ्री की वैल्यू हमें मिल रही है ज़ीरो। अब एक्स थ्री की वैल्यू ज़ीरो है और एक्स फोर की वैल्यू फोर है, तो एक्स थ्री अगर ज़ीरो हम पुट करते हैं तो ये होता है ज़ीरो, एक्स फोर की जो वैल्यू है ये है फोर और एक्स टू की वैल्यू है जो हमें पता नहीं है, कैलकुलेट करनी है, इक्वल्स टू फोर। अगर हम इसको सॉल्व करते हैं तो ये फोर माइनस फोर ज़ीरो हो जाता है, इसीलिए एक्स टू की वैल्यू भी हमें मिलेगी ज़ीरो। और अगर अगर हम x one, x two, x three, sorry x two, x three और एक्स फोर यहाँ पर पुट करते हैं तो देखिए एक्स वन की वैल्यू पता नहीं है, एक्स वन ही फाइंड करना है, plus two x two, x two की वैल्यू तो ज़ीरो है, एक्स थ्री की वैल्यू भी ज़ीरो है, equals to one, therefore x one is equals to one. तो इस तरह से हमें जो फाइनल आंसर मिलता है वो रहता है x one equals to one, x two equals to zero, x three equals to zero और x four equals to four. आप इसको कैलकुलेटर पे क्रॉस वेरीफाई करके देख सकते हैं, हमारी ये वैल्यूज है, या फिर डायरेक्टली हमारे इक्वेशन में जो भी हमारा पहला इक्वेशन था उसमें x one, x two, x three, x four की वैल्यू पुट करके देखिए, आपको इक्वल टू बी मिलना चाहिए। वही वैल्यू अगर मिलती है तो एग्जैक्टली आपका आंसर यहाँ पर क्रॉस वेरीफाई हो, हो जाता है। तो यह इस तरह से हम partial pivoting इस्तेमाल करके सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पर आपको एक प्रैक्टिस प्रॉब्लम दिया है, इसमें x1 की वैल्यू वन मिलेगी, y की वैल्यू वन और z की वैल्यू वन। सिर्फ ये थ्री बाई थ्री का मैट्रिक्स रहेगा जिसे आपको सॉल्व करना है। Thank you.